हेलो फ्रेंड्स मैं गौतब मैं आज आपको बताऊंगा हैव टू का दू तरीके से हम लोग इंगलिस के अंदर इसका उप्योग करते हैं पहला तरीका मैंने बताया है अगर आपने नहीं देखा है तो काइडली उसे देखें आज हम लोग दूसरा तरीके सीखेंगे हैव पर्योग करते हैं और आज मैं जो बता रहा हूं वह टू का पर्योग जो काम करना परता है या जो काम करना होता है उसके लिए हैफटू का पर्योग करते हैं अब है आप टू के बाद जो भर बाएगा वो भर वन का परियोग करते हैं अब हैप टू का इस्तमाल हम कैसे करेंगे इस फोकें इंगलिस के अंदर पहले यह जाने उधारन के माद्यम से जैसे एक उधारन लेते हैं मुझे घर का काम करना पड़ता है तो इसको इंगलिस में कैसे क मुझे खाना पकाना पड़ता है या होता है अगर बूलना है तो I have to cook food चौता सिंटे देखे मुझे कप्रा दोना पड़ता है क्या कहेंगे I have to wash clothes बांचवा सिंटेश देखे मुझे दो घंटे पढ़ना पड़ता है तो क्या कहेंगे I have to study two hours तो have to का पड़ियोग कप करेंगे यह मैं आपको बता रहा हूं have to का पड़ियोग spoken English के अंदर बहुत होता है have to का पड़ियोग कप करेंगे जो काम करना पड़ता है फिर से देखें जो काम करना पड़ता है या जो काम करना होता है हमें उसके लिए हम लोग have to का पड़ियोग करते हैं और have to के बाद जो भर्ब आएगा वो भर्ब वन आएगा root भर्ब का इस्तेमाल करते हैं अब उधान ले ले जैसे अगर मुझे बोलना है मुझे घर का काम करना पड़ता है तो क्या कहेंगे? I have to do my household work दूसरा example देखें मुझे यह सब सहन करना पड़ता है तो क्या कहेंगे? I have to bear all this तीसा sentence देखें मुझे खाना पकाना पड़ता है या मुझे खाना पकाना होता है अगर बोलना है तो I have to cook food चौता sentence देखें मुझे कपरा धोना पड़ता है अगर कहना है तो I have to watch clothes पाच्वा सेंटेंस देखें मुझे दू घंटे पड़ना पड़ता है I have to study two hours तो इस तरह हम लोगों ने सीखा have to का पर्योग तो पहला जो मैंने सीखाया था उसमें जो काम करना है उसके लिए have to का पर्योग करते है और आज मैं आपको बता रहा हूँ जो काम करना पड़ता है या जो काम करना होता है उसके लिए भी हम लोग have to review करते है I hope आपको समझ में आया होगा Thank you for watching